Hello student, welcome to our YouTube channel ICSE Math. हम शुरू करने जा रहे हैं अभी आज 23C, जो कि हमारी एरिया एंड प्लेन फिगर वाले चैप्टर की है अभी, ठीक है, area and perimeter of plane figures. तो उसका हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं भी कैसे करना है इसको। In the given figure ABCD is the quadrilateral in which AC is equal to आपको 14 सेंटीमीटर दिया है, BL आपका परपेंडिकुलर है AC के, DM परपेंडिकुलर है AC के, और यहाँ पर बोला है कि सच दैट BL आपको 8 सेंटीमीटर दिया है, DM 6, तो फाइंड आउट करना है एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल ABCD। तो ध्यान से देखिए भी यहाँ पर परपेंडिकुलर का क्या मतलब होता है। DM हमारा AC के ऊपर परपेंडिकुलर है। जब कोई भी लाइन दूसरी लाइन पे 90 डिग्री एंगल बनाती है तो वो कहलाती है परपेंडिकुलर। जैसे DM लाइन है जो AC लाइन सेगमेंट पे, ये देखो 90 डिग्री का एंगल बना रही है यहाँ पर और यहाँ पर भी दूसरे वाली जो BL है, तो इनको परपेंडिकुलर बुलाते हैं, ठीक है। उसके बाद बोला कि इसका एरिया निकालना है। अब पूरे का एरिया तो निकाल नहीं सकते हम ए बी सी डी का, क्यों? क्योंकि कोई पूरा फॉर्मूला नहीं बनेगा इसका पूरे क्वाड्रिलेटरल का, क्योंकि ना तो ये रेक्टेंगल दिख रहा है ना कुछ। तो हम यहाँ पर यूज करते हैं इसको सेपरेट करके, सेपरेट यानी कि हाफ कर देंगे, नीचे वाला एक ट्रायंगल ले लेते हैं, ऊपर वाला एक ट्रायंगल ले लेते हैं। कहने का क्या मतलब मेरा, यहाँ पे देखो एक बार, अगर हमारे पास यहाँ पर कोई एक क्वाड्रिलेटरल है, उसको अगर मैं बीच के से किसी लाइन से काट देता हूँ तो वो दो ट्रायंगल बन जाते हैं, एक ये ट्रायंगल एक ये ट्रायंगल, ठीक है भाई। और ये ट्रायंगल की हाइट होती है और ये क्या होता है, बेस होता है, क्या होता है, बेस। तो यहाँ पर भी यही चीज है, एसी है जो वो बेस है, क्या है, बेस है, और जो डीएम है वो उसकी हाइट है, तो बेस इंटू हाइट है ना, तो half of base into height हमारे पास फॉर्मूला होता है ट्रायंगल का। तो यहाँ पर क्या करेंगे बेटा हम, दोनों के दोनों जो ट्रायंगल हैं, दोनों के दोनों जो ट्रायंगल है, दोनों को निकाल कर एरिया उनका जोड़ देंगे एरिया, तो हमारा अपने यहाँ पर पूरे का पूरा एबीसीडी का जो क्वाड्रिलेटरल है उसका एरिया निकल जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको क्वेश्चन समझ आएगा। अब देखते हैं इसको भी कैसे करेंगे। स्टेटमेंट में जो बोला था मैंने बता दिया आपको। देखो सबसे पहले क्या करेंगे, एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल ABCD हमारा किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा अपना एरिया ऑफ ट्रायंगल। पहले ट्रायंगल ऊपर वाला ले लेता हूं, ADC, कौन सा भाई, ADC प्लस में एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब निचले वाला ट्रायंगल ले लो बेटा, ABC, ABC, ठीक है भाई। देखो मैंने ऊपर वाला एरिया ऑफ ट्रायंगल ले लिया, नीचे वाला ले लिया, दोनों के दोनों दो पार्ट कर दिए मैंने, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, ठीक है। अब दोनों का फॉर्मूला रखते हैं यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल ADC का, ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है half of base into height, plus में इसका भी क्या फॉर्मूला रहेगा, half of base into height. But यहाँ पर जो हाइट है दोनों की अलग अलग है भाई, तो हाइट को एक को एच वन मान लेता हूँ, एक को एच टू, बेस तो दोनों का सेम ही रहेगा। ये जो एसी लाइन है ना, ये दोनों में सेम रहेगी, इस वाले में के लिए भी और इस वाले के लिए भी, ठीक है। तो अब यहाँ पर दोनों में क्या चीज कॉमन है वो देख लीजिए आप, हाफ इसमें भी है, इसमें भी हाफ है, इसमें बेस है, इसमें भी बेस है, दोनों में क्या चीजें सेम है, तो मैं इन दोनों को बाहर निकाल लेता हूँ। क्या हो जाएगा, half of base या फिर एक काम करो यहाँ पर ना पहले फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो भाई। बेस किसकी वैल्यू है, बेस क्या हमारा ए सी है, तो half of A C multiply multiply में हाइट एच वन कितनी है भाई आपकी, हाइट एच वन ये वाली ले लो आप, डी एम कितनी है भाई, डी एम प्लस में हाफ, बेस तो ए सी ही रहेगा आपका, इस वाले का भी बेस ए सी रहेगा। हाइट क्या भाई एच टू आपकी यहाँ पर, एच टू है बी एल, क्या है बी एल, मल्टीप्लाई में बी एल। अब देखिए दोनों में क्या चीज़ कॉमन है, हाफ इसमें भी है इसमें भी है, एक तो हाफ कॉमन आ जाएगा भाई, और क्या कॉमन आएगा, ए सी इसमें भी है इसमें भी है, तो एक ए सी कॉमन आ गया। अंदर क्या बच गया भाई यहाँ पर, यहाँ पे बचा डी एम प्लस में यहाँ पर कितना बचा भाई बी एल, कितना बचा बी एल, ठीक है भाई। ये चीजें बच चुकी है अपने पास। अब इन सभी की वैल्यू को पुट कर देते हैं, हाफ एज इट इज रख देना भाई, आपने यहाँ पे रख देता हाफ इनटू में एसी की वैल्यू कितनी दी भाई आपको, हमने यहाँ पे दी थी एसी ये अपना 14 दिया हुआ, कितना दिया भाई 14 दिया एसी, और ब्रैकेट स्टार्ट डीएम कितना भी आपका यहाँ पर, ये रहा डीएम 6 सेंटीमीटर है, प्लस में 6 लिखने के बाद आपने प्लस कर देना है, और फिर लिखा है बीएल, बीएल कितना भी आपका 8 है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया भाई, ये एसी जो अपना बेस था वो ले लिया है, डीएम और बीएल जो हमारी हाइट थी वो ले ली है मैंने, ठीक है। तो अब half as it is, base 14 है, ऐड कर दोगे तो ये भी कितना हो जाएगा भाई 14 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा, 8 और 6 14 ही होता है, काट दो इसको भाई, 2 7 जा 14, 7 को 14 से मल्टीप्लाई कर लो भाई, 7 4 जा 28, 2 कैरी गया भाई, 7 1 जा 7 और 2 9, तो 98 पीछे क्या था भाई सेंटीमीटर था, तो सेंटीमीटर स्क्वायर, तो क्या आएगा area of quadrilateral ABCD 98 centimetre square आ गया भाई। आपने ये वाला ट्रायंगल और ये वाला दोनों ट्रायंगल जोड़ दिए हैं यहाँ पे, ठीक है। मैंने जो बोला यहाँ पर पता चल गया ना आपको कि इस पूरे क्वाड्रिलेटरल को निकालने के लिए हाफ हाफ कर लिया, इसे आधा ये ट्रायंगल आधा ये ट्रायंगल, ठीक है भाई, और दोनों का एरिया निकाल के मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। बाकी वैल्यू आपको दी थी बेस की भी और हाइट की भी, वो पुट कर दी, तो हमारा आंसर आ गया यहाँ पे 98 सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये एरिया आया जो पूरे क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी का आया भाई, ठीक है। यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए आपको क्या दिया भाई, यहाँ पर बोला है आपको find the area of pentagon. Pentagon का एरिया निकालना आपने, पहले बात कर लेते हैं पेंटागन की, होता क्या भाई। पेंटागन वो होता है जिसकी कितनी साइड हो भाई हमारे पास, 5 साइड हो, कितनी हो 5, काउंट कर लीजिए 1 2 3 4 5, 5 साइड वाला कोई आपको शेप मिला है जिसको हम पेंटागन बुला रहे हैं। यहाँ पे नाम उसका यहाँ पे दिया आपको A B C D E. Show करना दैट ज्वाइनिंग फिगर इट, जिसके अंदर आपको परपेंडिकुलर दिए हुए भी तीन, मैंने बोला था परपेंडिकुलर क्या होते हैं, एक लाइन के ऊपर जब 90 डिग्री फॉर्म होता है, जैसे ए डी लाइन है, इस पे कौन सा परपेंडिकुलर है, ई जी, क्योंकि ये 90 डिग्री बना रहा है, बी एफ ये भी 90 डिग्री बना रहा है, सी एच ये भी 90 डिग्री, तो ये हमारे यहाँ पर परपेंडिकुलर हो गए हैं ए डी के ऊपर।
उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, आपको सभी की वैल्यू दी हुई है अभी यहाँ पर देख लीजिए, ए एफ की है, ए एच की है, ए जी की भी है, ए डी की है, सारी वैल्यू दी है। आपको निकालना क्या है, इसका एरिया निकालना है। अब पेंटागन का यहाँ पे कोई फॉर्मूला है नहीं अपने पास। जैसे पिछले वाला क्वेश्चन किया था हमने, एक शेप को डिवाइड करके हमने अलग अलग ट्रायंगल बनाकर उसको सोल्व किया था, वैसे ही ये भी कर रहा है, बट ये थोड़ा अलग है उससे क्योंकि इसमें ज़्यादा साइडें दी हुई हैं, ज़्यादा फिगर है इसके अंदर, और वो आपने ध्यान से देखना भाई। अब मैं आपको ध्यान से दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखना आपने, ए एफ बी, एक तो ये ट्रायंगल हो गया अपना, क्या हो गया, जो ए एफ बी है, एक तो ये ट्रायंगल हो गया, उसके बाद एच सी डी एक ये ट्रायंगल हो गया इस साइड अपना, और दूसरा क्या हो जाएगा, तीसरा क्या हो जाएगा अपने पास यहाँ पे ए ई डी, एक ये नीचे वाला ट्रायंगल हो गया। कितने ट्रायंगल हो गए भाई, ये वन हो जाएगा भाई अपना, ठीक है, और ये दूसरा ट्रायंगल हो जाएगा अपना सेकंड ट्रायंगल, ठीक है, ये अपना सेकंड ट्रायंगल हो गया भाई। उसके बाद फर्स्ट सेकंड, और ये वाला पूरे का पूरा, ये जो पूरा है ए डी ई, ये हमारा पूरे का पूरा थर्ड ट्रायंगल हो जाएगा भाई। ये पूरा पूरा थर्ड ट्रायंगल है जिसको मैंने अभी तीन लिखा है, ठीक है। तो इसमें तीन तो हमने ट्रायंगल ढूंढ लिए हैं। अब बचा क्या अभी अपने पास, ये चीज बची है यहाँ पे। अब ये क्या अपने पास, ये देखना हमने यहाँ पे देखो भाई, ये भी 90 डिग्री का फॉर्म हो रहा है, ये भी दोनों सेम है, तो दोनों ये पैरेलल साइड है भाई, क्या है ये parallel side, but F H है और बी सी है, ये पैरेलल नहीं है हमारे पास। अगर ये पैरेलल नहीं है यहाँ पर हमारे पास, तो ये फिर कौन सी फिगर हुई, दो साइड तो आमने सामने वाली पैरेलल है, बाकी दो नहीं है, तो ये हमारा ट्रपीजियम हो गया भाई। क्या हो गया ये हमारे पास यहाँ पे, ये हमारा ट्रपीजियम हो गया, ठीक है, यहाँ लिख देता हूं मैं, ये हमारा यहाँ पर ट्रपीजियम हो जाएगा भाई, ठीक है। ट्रपीजियम यानी कि जिसकी दो साइड हमारी क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं और दो नहीं होती हैं। तो चलो भाई, हमारे पास फिगर के अंदर सारी चीजें बन चुकी हैं, तीन ट्रायंगल बने, एक ट्रपीजियम बना है, सभी का फॉर्मूला लिखेंगे, यूज करेंगे, वैल्यू दी हुई पुट करेंगे और आंसर आ जाएगा भाई अपना। देखिए कैसे करते हैं इसको। तो सबसे पहले लिखेंगे एरिया ऑफ पेंटागन, यहाँ लिखते हैं हम एरिया ऑफ पेंटागन, ठीक है भाई। पेंटागन का नाम क्या भाई, A B C D E, A B C D E. तो भाई देखते हैं यहाँ पर कौन कौन सी चीजें हमने यहाँ पर मार्क की है वो लिखते हैं। देखिए पहला ट्रायंगल ये है ए एफ बी, क्या नाम है भाई इसका, यहाँ पे लिखेंगे area of triangle A F B, ठीक है भाई। प्लस में हम यहाँ पर क्या करेंगे भाई, दूसरे वाला जो हमने फिगर ली है, क्या नाम है इसका, ये ये वाली फिगर ट्रपीजियम वाली, नाम देख लीजिए इसका बी एफ एच सी, क्या नाम है, लिखेंगे एरिया ऑफ ट्रपीजियम, नाम क्या है इसका, बी सी एच एफ या फिर बी एफ एच सी कर दीजिए, बी एफ एच सी, ठीक है, ये हो गया। अब थर्ड फिगर देख लीजिए यहाँ पे कौन सी अपने पास है, दूसरे वाला ट्रायंगल, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस में, यही कर देता हूं मैं, प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल, नाम क्या उसका भाई, उसका नाम रख लीजिए C H D, C H D plus में अब निचले वाला ट्रायंगल ये पूरा बड़ा है जो ए डी ई, कौन सा भाई, area of triangle A E D, A E D, ये लीजिए भाई। हमने यहाँ पर जो जो फिगर हमने पेंटागन के अंदर देखी है वो सारी की सारी उनके एरिया हमने लिख लिए हैं। अब इनका फॉर्मूला यूज करना भाई, यहाँ पे देखिए area of triangle A F B का क्या होगा अपने पास यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, ए एफ बी हमारे पास ट्रायंगल एक, ये ट्रायंगल है, तो ट्रायंगल का यहाँ पर क्या करेंगे भाई हम यहाँ पर, ये मैंने ट्रायंगल डाल दिया सॉरी, यहाँ पर ये हमारे पास ट्रेपीजियम था ना, तो यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रेपीजियम लिखना पड़ेगा मुझे यहाँ पे, ये मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया भाई ट्रेपीजियम, ठीक है, आप समझ लेना ये ट्रेपीजियम है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए आपने क्या दिया हुआ है, अ, पहले वाले का ए एफ बी का, तो यहाँ पर आपको देखिए बेस और हाइट तो दी है, तो यहाँ पे लिखेंगे आप अब यहाँ पे ये वाली चीज, और उसके बाद देखिए area of triangle A F B में ए एफ आपका बेस है और एफ बी आपका यहाँ पर हाइट है, तो मैं क्या लिखूंगा हाफ ऑफ बेस, यानी कि बेस कितना आपका ए एफ है, इनटू में हाइट कितनी है अभी आपके यहाँ पर बी एफ, क्या है बी एफ प्लस में, ये हमारा पहले का हो गया भाई area of triangle A F B का। अब प्लस में एरिया ऑफ ट्रेपीजियम देख लिया आपने, क्या लिखना है यहाँ पे, ट्रेपीजियम क्या होता है भाई यहाँ पर बेस इनटू में side one plus side two, ये इतना है, या फिर आप लिखते हैं यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रेपीजियम का क्या होता है फॉर्मूला, मैं यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ पहले एक बार, half of side one plus side two, क्या होता है side one plus side two, side one कितनी अभी अपने पास बी एफ है, प्लस में साइड टू क्या भाई आपकी सी एच है, क्या है सी एच, सी एच, ठीक है, और हाइट क्या हो जाएगी भाई यहाँ पर इसकी half of side one plus side two into height, height आपकी यहाँ पर एफ एच, क्या भाई यहाँ पे हाइट आपकी एफ एच है, एफ एच, ठीक है भाई। तो यह हो गया आपका यहाँ पर area of trapezium B F H C. अब प्लस में area of triangle C H D, area of triangle C H D का फॉर्मूला क्या होगा भाई, हाफ ऑफ बेस, बेस क्या भाई इसका सी एच डी का एच डी बेस है, इसका कितना है एच डी बेस है, तो यहाँ पे एच डी इंटू में हाइट क्या है इसकी, वही सी एच है, क्या है सी एच इसकी हाइट है, प्लस में अब ये भी हो गया। अब बचा ये वाला area of triangle A D E, तो इसका भी हाफ ऑफ बेस कितना भाई इसका एरिया ऑफ ए डी का, ए डी तो बेस हो गया इसका, इनटू में हाइट कितनी है भाई इसकी जी ई, जी ई इसकी हाइट होगी भाई, ठीक है। तो हमने यहाँ पर सारी की सारी वैल्यू लिख दी है भाई फॉर्मूले के हिसाब से। अब इसमें वैल्यू पुट करनी है बस, आपने क्या करनी है वैल्यू पुट करनी होगी आपने इसमें। तो देख लीजिए हाफ इनटू में ए एफ और बी एफ की वैल्यू देख लीजिए। ए एफ आपका ये रहा, ए एफ आपको 9 सेंटीमीटर दिया भाई और बी एफ आपको 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो पुट कर दीजिए यहाँ पे एफ की जगह पे 9 सेंटीमीटर और बी एफ की जगह पे 6 सेंटीमीटर प्लस में half side one plus side two. B F देखिए कौन सा आपका, यह है 6 और यह है कितना आपका 8, तो 6 प्लस 8, 6 प्लस में 8 इंटू में हाइट कितनी है अभी आपके यहाँ पे एफ एच दी है। देखिए अब एफ एच कैसे निकाल लेंगे, अब ध्यान से देखना भी आपने यहाँ पे ए एच, यहाँ पे आपको ए दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखिए एफ एच कैसे निकाल लेंगे, मैं साइड में कर रहा हूँ यहाँ पर। एफ एच निकालने के लिए क्या करना होगा आपको, F H is equal to A H minus में ए एफ। देख लीजिए भी मैंने यहाँ पर क्या किया, एक बार आपको ना ये ए एच पूरी लाइन दी हुई है, मैं साइड में दिखा रहा हूँ करके आपको, ये आपको ए एच पूरी लाइन दी हुई है भाई। ए एच आपको कितनी दी है पूरी की पूरी, ये दी आपको 19 सेंटीमीटर, ये दी अभी आपको 19 सेंटीमीटर। और ए एफ यहाँ पर आपको कितनी दी है भाई, यहाँ पर ये बीच में कोई एफ पॉइंट है, ये दी आपको 9 सेंटीमीटर। तो ध्यान देखना आपने यहाँ पे कि आपको एफ एच निकालना है, सिर्फ कितना निकालना है, एफ एच निकालना है। तो 19 में से अगर आप 9 माइनस कर दोगे, ए एच में से अगर आप ए एफ माइनस कर देते हो, ए एच कितना आपका अभी टोटल 19 है, 19 में से अगर आप 9 माइनस कर देते हो तो 10 आपका आ जाएगा एफ एच। क्या आ जाएगा भाई, एफ एच आपका 10 आ जाएगा। आपको तो इतनी चाहिए थी ना, सिर्फ यहां से लेके यहां तक चाहिए, ठीक है। तो टोटल 19 है, 19 में से ये बची हुई बाकी 9 काट दो तो आपका बच जाएगा बीच का 10। तो यहां पर आपने क्या पुट कर देना भाई, 10 पुट कर देना आपने, ठीक है। तो मैं यहाँ पे 10 पुट कर दे रहा हूं, ये हो गया 10 प्लस में हाफ एच डी कितना भी आपका, ये अब हमें निकालना पड़ेगा वापस। देखिए कैसे, टोटल ए डी जो लाइन आपकी, क्या बोला मैंने, ऐसी सेम टू सेम ए भी, ये आपको थोड़ा बड़ा ले लेना है। यहाँ पे ए डी जो आपकी लाइन दी हुई है टोटल, वो कितनी दी हुई है अभी यहाँ पर ए से लेकर डी तक, वो दी आपको 24। कितनी दी अभी, ये 24 है। और यहाँ पर ये लास्ट में जाकर एक पॉइंट है एच, क्या है, एच। अब आपको करना क्या है यहाँ पर, ए एच की यहाँ पर टोटल लेंथ कितनी दी है आपको, 19 दी है। कितनी दी है भाई, 19 दी है। तो आपने सिर्फ ये निकालनी है इतनी सी। तो आप क्या करोगे, पूरी 24 में से, पूरी जो लेंथ है 24, 24 में से ये 19 माइनस कर दो तो बची हुई एच डी होगी। तो जो एच डी है वो निकालने का तरीका क्या होगा आपका, ए डी में से माइनस करना होगा आपको ए एच, क्या करना होगा भाई, ए एच, तो माइनस कर दीजिए। ए डी कितना आपका 24 है, माइनस में ए एच कितना भाई 19 है, तो माइनस करेंगे तो आपका कितना बच जाएगा भाई, यहाँ पे 5 बच जाएगा। कितना बच जाएगा, 5। तो यहाँ पर जो एच डी की वैल्यू होगी ये कितनी होगी, 5 होगी भाई। इनटू में सी एच की वैल्यू देख लीजिए। अब सी एच कितना आपका दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर, कितना दिया भाई 8 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर डालने की जरूरत ही नहीं है बार बार, ठीक है। प्लस में half A D into G E, तो नेक्स्ट ट्रायंगल देख लेते हैं, हाफ, ठीक है, हाफ लिख दिया हमने। उसके बाद ए डी कितना भी आपका वो तो टोटल 24 दिया है, ए से लेके डी तक की 24, तो 24 लिखना आपने। इनटू में जी ई, जी ई कितना भी आपका एरा, जी ई हाइट, जी ई दिया आपको कितना भाई 9 सेंटीमीटर, कितना दिया है 9 सेंटीमीटर दिया है। तो यहां पर हमने सारी वैल्यू डाल दी है भाई, ठीक है। अब बस सोल्व करना बचा है, सोल्व कर लेते हैं। देखिए भाई 2 से काट दें 3 को, तो 2 को काटते हैं 6 से तो 3 आ जाएगा, 9 3 जा 27, तो आ गया 27, ठीक है भाई। ये थोड़ा 27 लिख देते हैं वैसे, प्लस में अब 2 1 जा 2, 2 5 जा 10, 6 और 8 कितने होते हैं अभी 14 होते हैं। 14 को जो 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 14 5 जा 70, प्लस में अब यहाँ पे काट लेते हैं, 2 4 जा 8, 4 5 जा 20, तो ये 20 आ गया यहाँ पे, प्लस में इसको करते हैं तो कट जाएगा तो 12 आ गया भाई, ठीक है। 12 टू जा 24 ही होता है, 12 9 जा 108 भाई, तो 108 आ गया यहाँ पे। कितना आ गया, ये आ गया 108 आपका। अब देख लीजिए ऐड कर लेते हैं इन सभी को हम यहाँ पर, क्या होगा अपने पास, सेवेंटी ट्वेंटी नाइन्टी हो गया भाई। 90 को 27 से करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, 90 और 27 हो जाएगा आपका 117, कितना भाई, प्लस में कितना आपका 108 है, ठीक है भाई। अब इनको ऐड कर लेते हैं, अपने पास कितना होगा, 8 और 7 5 हो जाएंगे भाई, 1 कैरी गया, 1 और 1 2 हो जाएगा, 1 और 1 2। तो सारा सोल्व करके भाई टोटल एरिया आएगा जो वो आएगा अपने पास 225 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका फाइनल आंसर होगा भाई इस एरिया ऑफ पेंटागन का, ठीक है। एक बार मैं वापस आपको बता देता हूँ क्या किया हमने यहाँ पर। सबसे पहले फिगर देख लेनी है आपने ध्यान से, फिगर में क्या क्या चीजें बन रही है वो देखनी है। 1 2 एंड 3, तीन तो अपने पास यहाँ पर ट्रायंगल बने थे और बीच में ये एक अपना बना था ट्रेपीजियम। फॉर्मूले आपको सभी के आने चाहिए भी, ट्रायंगल का तो सभी को आता है, half of base into height होता है। ट्रेपीजियम का भी याद रख लेना भाई, half of some side 1 plus side 2 into height होती है भाई, ठीक है। तो साइड 1 और साइड 2 आपको दिया है यहाँ पे 6 और 8, हाइट इन दोनों के बीच की देख लेनी है कितनी होगा गैप भाई, ये हमने निकाल लिया था यहाँ पे। ये चीजें भी ध्यान रखनी है भाई, जैसे हमने निकाला था ना कैसे किसी का बेस कैसे निकालते हैं माइनस करके, तो आपने इन चीज़ों का यूज़ कर लेना अच्छे से, ठीक है। बाकी सिंपल क्वेश्चन है, कैलकुलेशन भी ईजी है, इसके अंदर थोड़े बड़े वर्ड नहीं है, छोटे ही हैं, बस फॉर्मूले का ध्यान रखना है और फिगर ध्यान से समझ में आनी चाहिए भी, ठीक है। तो क्वेश्चन ईजी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए, आपको भी अब क्या दिया है यहाँ पर, find the area of pentagon P Q R S T. Pentagon दिया आपको भी भाई पांच साइडों वाला, जिसकी पांच साइड है P Q R S T, in which Q D, और ये परपेंडिकुलर दिया। परपेंडिकुलर देख लेते हैं यहाँ पे जो 90 डिग्री बनाते हैं। पी एस साइड के ऊपर एक तो टी और एफ ने परपेंडिकुलर बनाया है, एक किसने बनाया भाई आर और ई ने, और एक पी आर के ऊपर बनाया क्यू और डी ने, ठीक है भाई। ये परपेंडिकुलर दिया मैं यहाँ पर। बाकी आगे आपको साइड्स दी हुई हैं, ठीक है, जिनका यूज करने आप यूज करके आपने निकालना एरिया ऑफ पेंटागन भाई, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर फिगर देख लेते हैं अच्छे से कि फिगर के अंदर हमें यहाँ पे दिया क्या क्या हुआ है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए भाई, यहाँ पर आपको पी क्यू आर, आपको एक तो ये ट्रायंगल दिया भाई आपको, ठीक है। उसके बाद एक ट्रायंगल होगा आपका पी आर एस, ये दूसरा ट्रायंगल आपका भाई, ठीक है। उसके बाद पी एस टी, ये आपका तीसरा ट्रायंगल है। तीन ट्रायंगल दिए भाई आपको इस फिगर में, ठीक है, जिनका यूज करके आपने एरिया निकालना है पेंटागन का। तो देख लीजिए भाई, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो क्या लिखेंगे, area of pentagon, area of pentagon P Q R S T is equal to हो जाएगा भाई किसके आपके, ये हो जाएगा आपका area is equal to area of pentagon P Q R S T equal to हो जाएगा आपका किसके, एरिया ऑफ ट्रायंगल। ट्रायंगल देख लीजिए, पहले फर्स्ट वाला लेते हैं जिसका नाम है पी क्यू आर, क्या नाम है पी क्यू आर, प्लस में फिर दूसरे वाला एरिया ऑफ ट्रायंगल, दूसरा ट्रायंगल ये ले लेते हैं भाई पी आर एस, कौन सा पी आर एस, ठीक है, प्लस में फिर तीसरे वाला ले लेते हैं भाई area of triangle P S T, क्या नाम है तीसरे वाले का पी एस टी, ठीक है भाई। अब हमने सब कुछ लिख लिया, अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। देखिए पहले वाले का फॉर्मूला, एरिया तीनों तीनों को तीनों ट्रायंगल के ही एरिया है, तो फॉर्मूला तो सेम ही लगना, half of base into height, तो लगा देते हैं हाफ ऑफ बेस। बेस देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पे क्या दिया आपको, पहले पी आर तो बेस है और क्यू डी इसकी हाइट है, तो क्या लिखेंगे पी आर बेस है, तो half of P R into में क्यू डी प्लस में अगले वाला भाई हाफ ऑफ। अब इस ट्रायंगल का देख लीजिए बेस और हाइट, बेस तो है इसका पी एस, हाइट है इसकी आर ई, ठीक है, बेस तो है इसका पी एस, हाइट है इसकी आर ई। अगले वाले ट्रायंगल में फिर half of base into height है, इस ट्रायंगल का भी बेस तो सेम रहेगा पी एस, हाइट क्या हो जाएगी इसकी एफ टी, हाइट क्या हो जाएगी एफ टी हो जाएगी, बेस तो रहेगा पी एस और हाइट हो जाएगी इसकी एफ टी, ठीक है भाई। तो आपने सारी वैल्यू रख दिया यहाँ पर, अब क्या करते हैं इसमें पुट कर देते हैं भाई सबकी वैल्यू, पी आर की क्या है इसकी क्या है, ठीक है। तो half of base into height में पी आर की वैल्यू देख लीजिए, वहां पे मैंने लिखी हुई है पी आर की है टेन सेंटीमीटर, कितनी अभी टेन सेंटीमीटर। क्यू डी की वैल्यू दे रखी है मैंने थ्री सेंटीमीटर, वहां पे थ्री सेंटीमीटर प्लस में हाफ ऑफ नेक्स्ट की देख लीजिए, अब पी एस की वैल्यू कितनी है अभी ट्वेल्व सेंटीमीटर, इंटू में आर ई की वैल्यू कितनी है अभी यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर लिखी हुई है मैंने, प्लस में half of next P S की वैल्यू कितनी है अभी यहाँ पर आपकी ट्वेल्व सेंटीमीटर ही है। ट्वेल्व के बाद नेक्स्ट देख लीजिए इसकी हाइट क्या है, एफ टी, एफ टी कितनी हाइट है भाई फाइव सेंटीमीटर, तो एफ टी आपने फाइव सेंटीमीटर देख लेनी है भाई यहाँ पे, ठीक है। सारी वैल्यू पुट कर दी है, सोल्व कर देते हैं भाई इसे। टू फाइव ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा कितना बचा भाई फिफ्टीन, तो फिफ्टीन प्लस में टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स सेवन ज़ा कितना बचा भाई फोर्टी टू बचा आपका, प्लस में टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा कितना बचा भाई आपका थर्टी बचा है, ठीक है। थर्टी और फिफ्टीन कितने हो गए भाई टोटल फोर्टी फाइव हो गए, कितने हो गए total forty five, forty five plus में फोर्टी टू ऐड कर लेते हैं भाई, फाइव और टू सेवन, फोर और फोर एट, तो एटी सेवन आ गया भाई आपका सेंटीमीटर स्क्वायर आपका यहाँ पर ये फाइनल आंसर, ठीक है। तो बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन था, छोटा सा था, देखो बिल्कुल ही देखने में भी। तो आपने किया क्या यहाँ पर, सिर्फ एक दो और तीन, तीन ट्रायंगल आपने आइडेंटिफाई किए हैं गिवन फिगर से, और उन तीनों तीनों के तीनों ट्रायंगल का फॉर्मूला लिख दिया आपने यहाँ पे, ठीक है। Half of base into height, half of base into height, half of base into height, और उनकी वैल्यू पुट कर दिया है और आराम से सोल्व हो जाएगा भाई, ठीक है। बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए आपको क्या दिया भाई यहाँ पर, find the area of the given hexagon. अब की बार आपको हेक्सागन दिया भाई, हेक्सागन क्या होता है जिसकी सिक्स साइड हो, देखिए भाई काउंट कर लीजिए वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, सिक्स साइड दी हुई है इसकी, तो इसलिए इसको हेक्सागन बुलाया गया है, hexagon. In which one of B J C L E M वगैरह जो भी दिए आपको, सारे के सारे परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर कौन से होते हैं जो 90 डिग्री बनाते हैं। देखिए एफ के यहाँ पर 90 डिग्री बना रहा है भाई, तो ये क्या हो गया ए डी के ऊपर परपेंडिकुलर है, बी जे भी परपेंडिकुलर होगा, सी एल बना रहा है 90 डिग्री, ये भी परपेंडिकुलर, और ई एम बना रहा है तो ये भी परपेंडिकुलर होगा भाई, ठीक है। बाकी आपको सारी साइडें दी हुई हैं, आपको एरिया फाइंड आउट करना भाई टोटल हेक्सागन का। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले वही आइडेंटिफाई करते हुए क्या क्या चीजें दी हैं यहाँ पर। देखिए पहला में यहाँ पे ट्रायंगल दिया भाई, एक ट्रायंगल, ये दूसरा ट्रायंगल हो गया, ये तीसरा ट्रायंगल आपका, और ये चौथा ट्रायंगल। चार तो आपको यहाँ पर ट्रायंगल दिए हैं, ठीक है भाई। बाकी ये आपका यहाँ पर है पहला ट्रपीजियम है भाई, क्या ये ट्रपीजियम, और ये दूसरा ट्रपीजियम है यहाँ पे, ठीक है। तो पूरी फिगर में हमारे पास क्या आया टोटल, चार तो ट्रायंगल आए हैं और दो ट्रपीजियम आए हैं, जिसमें ये वाली साइड के पैरेलल है तो ये इसके पैरेलल नहीं है, ऐसे ये और ये पैरेलल है, ये पैरेलल नहीं है, ठीक है भाई। तो कितने आए हैं, चार हो तो अपने पास ट्रायंगल आए हैं और दो ट्रपीजियम आए हैं। यहाँ पर एरिया लगा लेते हैं इनका, ठीक है। अब तो क्या लिखेंगे, area of hexagon, area of hexagon, नाम क्या है इसका, A B C D E F, A B C D E F, area of hexagon A B C D E F, ठीक है, जो किसके इक्वल हो जाएगा भाई आपका जो जो आपने वहां पर लिया है। तो सबसे पहले ट्रायंगल लिख लिया मैंने, पहले वाला ट्रायंगल, ये area of triangle, area of triangle नाम क्या भाई इसका, ए जे बी या फिर A B G, A B J plus में अगले वाला भाई area of trapezium, area of trapezium का नाम क्या भाई इसका, बी जे एल सी, क्या लिखोगे, बी जे एल सी, ठीक है भाई। उसके बाद ये लिखने के बाद प्लस में, यहां से कर रहा हूं आगे मैं, प्लस में नेक्स्ट सेकंड वाला ट्रायंगल, ये वाला भाई triangle, area of triangle L C D, क्या लिखोगे यहाँ पे, area of triangle L C D, ठीक है भाई, प्लस में उसके बाद फिर ये वाला triangle, area of triangle D E M, क्या नाम है भाई इसका, area of triangle D E M, plus में नेक्स्ट भाई फिर वापस आ गया ट्रपीजियम यहाँ पे, तो क्या लिखोगे, एरिया ऑफ ट्रपीजियम लिखना भाई आपने यहाँ पे, सॉरी ट्रायंगल लिख दिया था मैंने, ट्रपीजियम, ट्रपीजियम शॉर्ट फॉर्म लिख दी मैंने, ट्रपीज, बाकी आप लिख लेना इकट्ठा। ट्रपीजियम नाम क्या है इसका, एम ई एफ के, क्या नाम है, एम ई एफ के, ठीक है भाई। तो ये हो गया इसका एरिया ऑफ ट्रपीजियम। प्लस में अब बचा है ये वाला ट्रायंगल भाई, area of triangle, area of triangle नाम क्या है भाई इसका, ए के एम, ए के एफ है भाई, ठीक है, ये ए के एफ, ठीक है भाई। तो ये सारे के सारे हमने लिख दिए भाई जो भी थे इसके अंदर, थ्री और थ्री नीचे सिक्स टोटल स्ट्रक्चर थी, तो वन टू थ्री फोर फाइव और एक सिक्स, सिक्स टोटल स्ट्रक्चर हो चुकी है भाई। अब इनके फॉर्मूलों के साथ इनकी वैल्यू रखनी है हमने, ठीक है। तो सबसे पहले area of triangle A B J लिखते हैं यहाँ पे, तो क्या आ जाएगा भाई, हाफ ऑफ, फॉर्मूला क्या होता है ट्रायंगल का, हाफ ऑफ बेस, बेस कितना बेस का, ए जे बेस है और बी जे इसकी हाइट है, तो क्या लिखेंगे, ए जे इंटू में बी जे, ठीक है भाई, प्लस में इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए area of trapezium B L C J में क्या होगा भाई, half of parallel side one plus parallel side two, side कौन सी अभी, बी जे और सी एल, तो लिख देना आपने यहाँ पे बी जे प्लस में सी एल इंटू में हाइट क्या है इसकी बीच की, जे एल, क्या नाम है, जे एल, तो आपने हाइट बीच में जे एल लिख देनी है। फिर भाई प्लस में यहाँ पे खत्म हो जाता है, फिर ट्रपीजियम के बाद आता है triangle area of L C D, ये वाला भाई, इसकी एल डी तो हमारे पास बेस है और सी एल इसकी हाइट है, तो लिखेंगे यहाँ पे हाफ ऑफ बेस कितना भाई, बेस है एल डी, एल डी हाइट कितनी है भाई इसकी, हाइट है इसकी सी एल, तो सी एल हाइट होगी प्लस में। फिर आता भाई area of trapezium, area of triangle ही आएगा फिर डी ई एम, ये वाला भाई आए, ये वाला आ जाएगा area of triangle D E M, तो डी एम यानी कि एम डी तो इसकी बेस हो जाएगी और एम ई इसकी हाइट हो जाएगी, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे हाफ ऑफ क्या बेस का यहाँ पर एम डी तो बेस है, और हाइट कितनी है भाई इसकी, इसकी हाइट एम ई प्लस में फिर आता भाई ये ट्रपीजियम, ठीक है। इस ट्रपीजियम का फॉर्मूला क्या होएगा, half of side one plus side two. Side कितना भाई, के एफ और एम ई, तो के एफ और एम ई से पहले ई एम कर देता हूं मैं, ये ई एम प्लस में एफ के, और बेस कितना बेस का, के एम, क्या है बेस, के एम इसका बेस है, मल्टीप्लाई में प्लस में हाफ ऑफ, अब ये वाला ट्रायंगल बच्चा, बेस क्या बेस का, ए के बेस है, ए के बेस है इनटू में हाइट कितनी है इसकी, के एफ है, के एफ। तो मैंने भाई सभी की वैल्यू, सभी के फॉर्मूले लिख दिए यहाँ पे एक ही लाइन में। अब सभी की वैल्यू डालते हैं भाई यहाँ पे, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, हाफ ऑफ ए जे भाई, ए जे की वैल्यू क्या दी हुई यहाँ पर आपकी, ये रहा ए और जे, इसकी वैल्यू दी है छह सेंटीमीटर, ए जे की वैल्यू आपको छह सेंटीमीटर दी है तो यहाँ पे छह सेंटीमीटर लिख लेना भाई आपने, इनटू में बी जे, बी और जे की वैल्यू दी है पांच सेंटीमीटर, तो आपने यहाँ पे पांच सेंटीमीटर लिख लेना भाई, प्लस में ये हो गया भाई पहला कंप्लीट। दूसरे वाले पे चलते हैं, प्लस में half of B J plus C L, B J plus C L, तो बी जे की वैल्यू देखिए क्या भाई आपकी, बी जे की वैल्यू दी आपको पांच सेंटीमीटर, सी एल की दी है छह सेंटीमीटर, तो आपने लिख लेना यहाँ पे पांच प्लस छः, पांच प्लस में छः इंटू में जे एल की वैल्यू क्या दी आपको, ध्यान से देखना भाई, अब जे एल कितना आपका, यहां से लेकर यहां तक की वैल्यू बतानी है आपने, जे एल टोटल वैल्यू देख लीजिए अब यहां तक, यहां तक टोटल वैल्यू 18 है, कितनी है, मैंने देख एरो डाल के लिखा हुआ 18 सेंटीमीटर यहां तक टोटल है, बट हमें सिर्फ जे एल तक चाहिए, तो जे एल हमारा यहाँ पर कैसे निकालेंगे, देखो टोटल लेंथ ए से लेकर एल तक की हमारे पास कितनी है, अभी मैं साइड में कर रहा हूं आपको समझाने के लिए। ए एल हमें दिया है टोटल भाई यहाँ पर कितना, 18 सेंटीमीटर दिया है, तो मान लीजिए ये पूरी लाइन है ए एल की, किसकी है, ए एल, और बीच में कौन सी लाइन है भाई, जे लाइन है कोई कोई, ठीक है, ये जे लाइन है। टोटल आपको कितनी दी है अभी, 18 दी है, कितनी दी है, 18, और हमें ए जे दे रखी है 6 सेंटीमीटर, ये 6 सेंटीमीटर है, तो 18 में से 6 माइनस कर दो, यानी कि ये पिछले वाला सारा हटा दो, जे एल की वैल्यू आपकी आ जाएगी 18 माइनस में 6 करोगे अगर आप, तो आपकी वैल्यू जो आ जाएगी जे एल की, किसकी, जे एल की वैल्यू होगी जो आपकी वो आ जाएगी भाई यहाँ पर 18 माइनस 6 कितना करोगे, 12 आ गया, कितना आ गया, 12। तो यहाँ पर आपने क्या लिखना भाई, जे एल की वैल्यू आ जाएगी 12 प्लस में half of base into height, अगले वाला ट्रायंगल भाई एल डी वाला, एल डी यहाँ फिर देखिए एल डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एल डी की वैल्यू अभी यहाँ तक चाहिए आपको, एल से लेके डी तक, तो ध्यान से देखना है। टोटल लेंथ आपको 27 दी है, अभी कितनी दी है टोटल लेंथ, 27 दी है, और यहाँ तक, यहाँ तक अगर आप यहाँ तक देखो तो यहाँ को आपको 18 दिया, कितना दिया अभी ए एल तक। मैं वापस एक लाइन लगा रहा हूँ यहाँ पर ध्यान से समझाने के लिए आपको। टोटल दे रखी है हमें ए डी, ए डी आपको दे रखा भाई टोटल कितना 27, कितना दे रखा है 27, ठीक है। और यहाँ पर बीच में वही टर्म है एल, क्या है एल, एल तक आपको दिया है 18, कितना दिया 18।
यहाँ से लेके यहाँ तक तो 27 है, बट हमें तो 18 से पिछले वाली नहीं चाहिए, हमें चाहिए बस एल से लेके डी तक। तो हम क्या करेंगे, एल से पहले 18 है ना, तो 27 में से 18 18 माइनस कर दीजिए तो आपका एल डी आ जाएगा। अभी माइनस कर दीजिए यहाँ पे एल डी निकालने के लिए, तो 27 में से अगर हम 18 माइनस करते हैं तो अपने कितना बच जाएगा यहाँ पे 9 बच जाएगा। कितना बच जाएगा, 9 यहाँ पर आपका बच जाएगा, ठीक है। तो आपकी जो एल डी की वैल्यू होगी वो कितनी होगी भाई, 9 होगी। तो अब देखिए फॉर्मूले में कौन सा पुट करना था हमने, दो तो कर दिए थे, एक दो, तीसरे वाले में एल डी की वैल्यू यहाँ पे कितनी है भाई, 9 है। कितनी है, 9 इंटू में सी एल कितना भी आपका यहाँ पर 6 है, कितना भाई 6 दिया हुआ है, तो 6 पुट कर दीजिए प्लस में भाई। अब ऊपर वाले तीनों चीजें हो गई, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब नीचे वाले पे चलते हैं, इस वाले पे भाई, ठीक है। तो देखिए हाफ ऑफ बेस एम डी और एम ई, एम डी देखिए कैसे निकालेंगे अभी यहाँ पर एम डी निकालना आपके। देखिए अब एम से डी तक चाहिए, टोटल ए डी की लेंथ आपको कितनी दी है अभी यहाँ पर, टोटल ए डी की लेंथ दी है आपको 24, सॉरी 27 दी है, कितनी दी है 27। ये टोटल आपकी ए डी लाइन है, मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ वापस एक बार और। ए डी की लाइन 20 कितनी दी आपको, 7 है टोटल, ठीक है। तो 27 है अभी टोटल आपकी लेंथ, जिसमें से आपको एम तक, ये कोई बीच में एम पॉइंट है, यहाँ तक अगर आपको दी है वैल्यू कितनी अभी एम तक 21 दी है, कितनी दी है 21 दी है, बट हमें 21 से पहले तो चाहिए नहीं, हमें आगे वाली चाहिए। तो 27 में से 21 माइनस कर दीजिए आप, तो कितना बच जाएगा भाई आपका जो एम डी होगा वो आ जाएगा आपका यहाँ पर 27 माइनस 21 करेंगे तो कितना बचा भाई, 6 बच गया। कितना बच गया, 6। तो आपका जो बेस आएगा यहाँ पे 6 आ जाएगा भाई इन टू में। बाकी हाइट कितनी दी है भाई इसकी, एम ई की, एम ई की हाइट दे रखी है अभी 4, कितनी दे रखी है 4 प्लस में। अब चलते हैं भाई ये वाला ट्रपीजियम, ट्रपीजियम की साइड देख लीजिए आपको के एफ और एम ई कितना दे रखा है, half of side one plus side two, ये छः है और ये चार है, तो लिख देंगे यहाँ पे पहले ई एम है ना, ई एम ई रहा भाई चार है पहले, चार प्लस में छः और इन टू में जाएगा यहाँ पर के एम, के एम देखिए यहाँ पर कितना भी आपका, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने फाइंड आउट करना भाई के एम की वैल्यू। पहले ए एम तक देख लीजिए टोटल कितनी है, 21 है भाई। ये हमारा कोई लेंथ ले लीजिए एक, ये टोटल ए एम मान लीजिए, कितना मान लीजिए ए एम, कितना भाई ये टोटल 21 सेंटीमीटर दिया है, ठीक है, टोटल 21 है। बट आपको चाहिए कहाँ तक, के से लेके एम तक, तो के तक यहाँ पर कोई के पॉइंट मान लीजिए, ठीक है। तो के से पहले आपका कितनी लेंथ है टोटल भाई, ये थी 10, कितनी है 10 है, ये कितनी है 10 है, ध्यान से देखिए 10 है। तो आपको निकालना कितना है, के से लेकर एम तक चाहिए, कहाँ से चाहिए, के से लेकर एम तक। तो ये आप जो 10 है ना, ये तो चाहिए नहीं आपको, तो 21 में से 10 माइनस कर दो, तो के एम की वैल्यू किसकी इक्वल आ जाएगी भाई, ए एम में से अगर आप ए के माइनस कर दोगे, यानी कि 21 में से 10 माइनस कर दोगे तो आपका बच जाएगा 11, तो के एम की वैल्यू 11 होगी। तो यहाँ पे जो एक के एम है ना, इसकी वैल्यू कितनी है अभी, अब 11 है, कितनी है 11, प्लस में half of triangle A K, A K की वैल्यू कितनी अभी आपकी दे रखी है, ए से लेके के तक, ये दे रखी है 10, कितनी दे रखी है 10, तो आपने यूज करना है यहाँ पे 10। हाइट कितनी अभी आपकी यहाँ पे के एफ, के एफ आपकी 6 सेंटीमीटर, ये लीजिए भाई, हमने सारी की सारी वैल्यू पुट कर दी है, बस अब आपको सोल्व करना है। देख लीजिए कैसे सोल्व करेंगे। टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा कितना हो गया भाई यहाँ पर फिफ्टीन, कितना हो गया फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ पर आपका, ठीक है। प्लस में, प्लस में आगे देख लीजिए, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व हो गया भाई, कितना हो गया ट्वेल्व। फाइव और सिक्स कितने होते हैं इलेवन, इलेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी सिक्स हो गया भाई, कितना हो गया सिक्सटी सिक्स। उसके बाद टू थ्री ज़ा सिक्स, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन भाई, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा यहाँ पे आपका ये। उसके बाद ट्वेंटी सेवन के बाद देख लीजिए प्लस में नेक्स्ट टू से थ्री काट देते हैं भाई, टू थ्री सिक्स, थ्री फोर जा कितना हो गया ट्वेल्व हो गया भाई, यहाँ पे आ जाएगा आपका ये ट्वेल्व। प्लस में टू से काट देते हैं भाई यहाँ पर, अब इनको ऐड कर लेते हैं पहले, फोर और सिक्स कितने हो जाएंगे भाई टेन हो जाएंगे, टेन को टू से काटते हैं तो टू फाइव ज़ा टेन, तो पाँच आएगा ना यहाँ पे, ठीक है। पाँच को इलेवन से करते हैं तो भाई इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, ठीक है। मैं इसको सोल्व करके लिख रहा हूँ भाई, आपने भी आराम से सोल्व कर लेने से। टू से इसको काटते हैं टू फाइव ज़ा टेन, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी भाई, कितना आ गया थर्टी। ये लो भाई सारा सोल्व करके आ गया, बस इसको ऐड करना अब आपने, ठीक है। देख लेते हैं ऐड कैसे होगा ये। तो फिफ्टीन और फिफ्टी फाइव इनको ऐड कर लेते हैं पहले दोनों को, क्योंकि फाइव फाइव वाले हैं ये। तो हो जाएगा भाई आपका फिफ्टी फाइव और फाइव सिक्सटी और टेन सेवेंटी, ये तो दोनों सेवेंटी हो गए। सेवेंटी और थर्टी कितने हो गए भाई, ये हो गए आपके हंड्रेड पूरे, कितने हो गए हंड्रेड हो गए। उसके बाद अब इनको ऐड करते हैं हंड्रेड के बाद हंड्रेड मैं लिख लेता हूँ जो जो बचा अब, हंड्रेड प्लस में सिक्सटी सिक्स बचा, प्लस में ट्वेंटी सेवन बचा, प्लस में ट्वेल्व बचा भाई। अब सभी को जोड़ दें, देखो टू और सेवन नाइन, नाइन और सिक्स कितने हो गए फिफ्टीन, और जीरो तो फिफ्टीन रहेगा, फाइव आ गया, वन कैरी चला गया भाई, वन और वन टू, टू और टू फोर, फोर और सिक्स टेन, टेन की जीरो, वन कैरी गया भाई, वन और वन टू, तो आ गया टू जीरो फाइव। कितना अभी लास्ट आंसर आपका है यहाँ पर ये टू जीरो फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, और यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है भाई, ठीक है। ये फाइनल आंसर था, बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन था ये भी, सेम टू सेम, बट एक ही चीज बोल रहा हूँ, आपने ध्यान रखना है फिगर के अंदर। बच्चे गलती कहाँ पे करते हैं मोस्टली इस क्वेश्चन में, एक तो फिगर नहीं आइडेंटिफाई कर पाते हैं, गलत फिगर आइडेंटिफाई करके फॉर्मूला लगा देते हैं जो आंसर गलत आ जाता है। दूसरा कारण क्या है यहाँ पे गलती होने का, कि यहाँ पर ये जो बीच बीच में लाइनें निकालनी पड़ती है ना, उनकी लेंथ निकालनी पड़ती है फिगर के हिसाब से, इस लेंथ लेने में प्रॉब्लम आती है बच्चों को। तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना कैसे मैंने वापस लाइनों को लिया है यहाँ से यहाँ तक लेंथ, ठीक है भाई। तो ये मेन चीज़ है यहाँ पर, बाकी तो सारा सेम ही है भाई, फॉर्मूले वगैरह लगा के वैल्यू पुट कर देनी है आपने, बाकी कैलकुलेशन हो जाती है फिर बाद में, ठीक है। तो ध्यान से कर लेना भाई आपने यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद बाकी क्वेश्चन हम करेंगे, लेकिन आज हम फोर्थ तक ही करते हैं भाई, ठीक है। और यहाँ तक आपने अच्छे से देख लेना, बाकी जितना हो सके भी वीडियो को शेयर कर देना है, और कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट कर सकते हो भाई, मैं जितना जल्दी होगा उतना जल्दी रिप्लाई करूंगा, ठीक है। Thank you.